Hey guys welcome to Anku'S family vlog. तो आज है संडे और हम जा रहे हैं mere bade sasur ke ghar, vaha pe khane ka program है। तो अब क्या मेनू है वो मैं आपको जाके बताऊंगी। Bye bye.
तो अभी मेरे हस्बैंड लैपटॉप में काम कर रहे हैं, तो वो काम कंप्लीट कर ले, इसके बाद हमें जाना है।
तो हम आ गए हैं और ये उसने नया flat लिया है और ये है जो चेयर पर बैठे हैं वो मेरी सास है और जो नीचे बैठे हैं वो है मेरी बड़ी सास, आ, जिसका घर है वो। और मैं अभी खाने बनाने का सब, आ, काम कर रही हूँ और सब लोग ऐसे बैठे हुए सब आ गए हैं। ये mere bade sasur है, मेरे ससुर है, सब मेरे ननंद, ये मेरी ननंद है और मैं, ये हम सब काम कर रहे हैं। और अब मेनू है chapdi undhiyu. और ये जो food है chapdi undhiyu, ये rajkot का है और rajkot में ज़्यादातर बनता है, वो दूसरे city में कम बनता है ये food, तो ये ज़्यादातर यहाँ का ही है। और सभी लोग ऐसे हाई कर रहे हैं, वीडियो चालू है तो सब लोग ऐसे हंसी मजाक कर रहे हैं, सब, सब लोग बातचीत कर रहे हैं। तो अभी मैं chapdi बना रही हूँ। मुझे ज़्यादा chapdi नहीं आती क्योंकि हम लोग तो अहमदाबाद में थे तब ये नहीं बनाते थे, बट, अ, ये मेरे ननंद यहाँ के हैं तो वो सब मुझे सिखाते हैं। और ये मेरे, और अभी ये बच्चों का सब masti चालू हो गई है। ये बड़ा बेटा है वो है मेरे जेठ का बेटा और ये छोटा है वो मेरे ननंद का बेटा है। तो अभी ये दोनों यो यो कर रहे हैं और हंसी मजाक सब कर रहे हैं, सब masti चालू है। और अभी मैं ये chapdi को तल रही हूँ, ऐसे तेल में, अ, स्लो, अ, फ्लेम रख के फिर उसको तलना होता है। तो ऐसे ब्राउन कलर के हो जाए तब तक उसको तलना होता है। तो ऐसे हम chapdi को पहले तल लेते हैं। और undhiyu बना दिया है, बट मैंने इसका वीडियो, undhiyu का वीडियो नहीं लिया है। वो मिक्स वेजिटेबल होता है, उसका, अ, ऐसे सब्जी बनानी होती है और उसको चूर मसल के खाना होता है, chapdi का चूरमा, चूरमा करके फिर खाना होता है। तो उसका मैंने रेस-, रेसिपी पूरा यहाँ पे नहीं दिया है वीडियो में, बट मैं मेरे घर पे बनाऊंगी तब मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। तो अभी मेरे जेठानी जी आ गए हैं और वो अभी papad ये सब तलने लगे हैं और सबको अभी खाने, अ, बिठाना है। तो अभी सब खाने सब बैठ गए और सब ऐसे चूरमा कर रहे हैं chapdi का। और बीच में ये undhiyu रखा है, छाछ है और ऑनियन होती है वो जो ग्रीन ऑनियन होती है वो है, और केरी का जो सलाद होता है केरी और cucumber वो भी है, और papad है। तो इसके साथ, अ, undhiyu, तो undhiyu का मज़ा तो ऐसे चूर मसल के खाने में ही आता है। इसके बाद हम खाने खाने बैठ गए। और ये मेरे जेठानी, ये मेरे ननंद है, छोटे ननंद है। तो इसके बाद तो इसी तरह मैं व्लॉग का एंड करती हूँ। और आपको ये व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और बाय बाय गाइस, हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।